नमस्कार दोस्तों, हम बात करेंगे masur ki dal khane ke fayde के बारे में। दोस्तों, आपने मसूर की दाल ज़रूर खाई होगी, लेकिन इसके फ़ायदे के बारे में नहीं जानते होंगे। मित्रों, मसूर की दाल में भरपूर मात्रा में प्रोटीन तथा विटामिन डी एवं दूसरे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमें रोगों से बचाता है। दोस्तों, यदि इससे पहले आपने हमारी वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी ज़रूर दबा लें ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों, चलिए हम आपको बताते हैं मसूर के दाल खाने के अद्भुत फायदे के बारे में। मित्रों, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके शरीर में जो है प्रोटीन की कमी रहती है। यदि वह लोग मसूर की दाल बना करके प्रतिदिन कम से कम दो से तीन महीना खाते हैं तो दोस्तों उनके शरीर की सभी समस्या ठीक हो जाएगी। और दोस्तों, यदि किसी की नेत्र ज्योति कमज़ोर है, जी हाँ दोस्तों, यदि किसी के आँखों की रोशनी कमज़ोर है तो दोस्तों देसी घी में मसूर की दाल छौंक कर व तल कर खाने से नेत्रों का प्रकाश बढ़ जाता है। अब बात करते हैं वात पित्त कफ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वात पित्त कफ की समस्या से परेशान रहते हैं और इससे दोस्तों हमें बहुत सारी समस्याओं का तथा दूसरी बीमारियों का शिकार होना पड़ता है। दोस्तों, जब हमारे शरीर में वात पित्त कफ की समस्या हो जाती है तो हमें दोस्तों बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो दोस्तों, हमें क्या करना है इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए? हमें दोस्तों जो है मसूर का आटा, जी हाँ दोस्तों, मसूर की दाल का आटा लेना है आवश्यकता अनुसार, अनार का रस आवश्यकता अनुसार, शहद समान मात्रा में मिलाकर जल के साथ लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अर्थात इसको पेस्ट की तरह बना लें और फिर इसको जो है हमें जल के साथ सेवन करना चाहिए। ठीक है, घोल करके, यानी इसका घोल बना करके, इससे लाभ होगा। अब बात करते हैं दोस्तों खूनी बवासीर। जी हाँ दोस्तों, यदि किसी को खूनी बवासीर हो गई है तो दोस्तों क्या करना है कि खूनी बवासीर को ठीक करने के लिए आपको सुबह के भोजन के समय, जी हाँ दोस्तों, जब आप सुबह भोजन करते हैं, भोजन में मसूर की दाल के साथ खट्टी छाछ यानी खट्टा मट्ठा पीने से खूनी बवासीर ठीक हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत बढ़िया उपाय है, गारंटी के साथ दोस्तों आपकी खूनी बवासीर ठीक हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यदि आप अंग्रेजी दवाई खा खा करके परेशान हो चुके हैं और दोस्तों आपने बहुत मेहनत कर ली है और आप बहुत परेशान हो रखे हैं, लेकिन आपका जो है खूनी बवासीर ठीक नहीं हो रहा है, तो दोस्तों खूनी बवासीर को ठीक करने का मात्र यही उपाय है जो बहुत ही अद्भुत है। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, आपको सुबह के भोजन में मसूर की दाल के साथ खट्टी छाछ यानी मट्ठा, खट्टा मट्ठा कम से कम एक गिलास पीने से जो है खूनी बवासीर ठीक हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, मात्र मसूर की दाल के साथ जब आप मसूर की दाल खाते हैं रोटी के साथ, मसूर की दाल खाइए कम से कम एक से डेढ़ कटोरी और ऊपर से खट्टा मट्ठा यानी छाछ पी लीजिए। ऐसा करने से दोस्तों आपकी बवासीर, जो खूनी बवासीर है, वह ठीक हो जाएगी मात्र चार से सात दिन में। यदि पुराना खूनी बवासीर है तो थोड़ा समय लग सकता है, कम से कम पंद्रह से एक महीना। बाकी तो दोस्तों इसके फ़ायदे ही फ़ायदे आपको मिलेंगे, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। अब बात करते हैं दोस्तों सौंदर्य। जी हाँ दोस्तों, यदि आप चेहरे को सुंदरता प्रदान करना चाहते हैं, अपने चेहरे को स्मार्ट बनाना चाहते हैं, ब्यूटीफुल बनाना चाहते हैं और चर्म रोगों से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको यह उपाय मैं बताता हूँ। मसूर पीसकर उसका लेप या उबटन बना लें। जी हाँ दोस्तों, आपको क्या करना है कि मसूर, जो मसूर की दाल है उसको पीस करके जो है इसका लेप या उबटन करने से चेहरे का रंग निखरता है और अनेक चर्म रोग दूर हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप मसूर की दाल को पीस करके इसका आटा बना करके और इसमें पानी और थोड़ा सा आधा नींबू डाल करके इसका पेस्ट बना करके अपने चेहरे पे लगाते हैं तो दोस्तों आपके चेहरे से जितने भी दाग धब्बे, झुर्रियाँ हैं, जो भी कालापन है, वह दूर हो जाता है और आपके चेहरे में निखार आता है। दोस्तों मसूर के, जी हाँ दोस्तों, मसूर के दाल के सेवन से बहुमूत्र, कब्ज, गैस और दोस्तों मुख पाक या छाले, गले की सूजन, कंठशोथ, वेदना, प्रदर और सूजन में लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, मसूर के दाल के बहुत ही ज़्यादा अद्भुत फायदे हैं। यदि आप इसका इस प्रकार से प्रयोग करते हैं तो दोस्तों निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको यह जानकारी पसंद आई हो दोस्तों तो दूसरों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।